नमस्कार दोस्तों, मैं Santosh Srivastava, my talent channel में आपका स्वागत है। आज हम आपको आसान विधि से बिल्कुल सरल तरीके से पास्ता बनाना बताएँगे। ये देखिए, जितना आपको पास्ता बनाना है, ये मैंने डेढ़ कटोरी पास्ता लिया है, उसको पानी में उबालने के लिए रख दिया है गैस पर। आप दो ढाई गिलास पानी डाल दें और उसमें पास्ता डाल दें और उसके बाद में इसमें थोड़ा सा दो चम्मच तेल डाल दें और थोड़ा सा नमक डाल दें और इसको 10-15 मिनट तक उबालेंगे। ये देखिए पास्ता उबल गया है, इसको हाथ से दबा कर देख लें, अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो बस इसको फिर ठंडे पानी से धुल लेना है ताकि इसका स्टार्च निकल जाए। अब इसके लिए इसमें डालने के लिए सामग्री लेनी है, एक बड़ा प्याज काट लेना है। मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले लें, हरी मिर्च जैसा भी आपको तीखा पसंद है। ये देखिए प्याज मैंने काटा है इसको। आप कम ज़्यादा भी कर सकती हैं सब्ज़ियाँ, जो भी सब्ज़ियाँ हैं आपके पास आप डाल सकती हैं इसमें। ये शिमला मिर्च है, एक शिमला मिर्च है, उसको छोटे टुकड़ों में काट लिया है। और ये गाजर है, गाजर को भी हमने छोटे टुकड़ों में काट लिया है। और ये हरी धनिया है, एक टमाटर है। आप टमाटर को स्किप भी कर सकती हैं, इसकी जगह पे आप टोमेटो सॉस ज़्यादा डाल सकती हैं और डालेंगी तो और अच्छा टेस्ट आता है। अब कढ़ाई में दो से तीन चम्मच ऑयल गरम कर लिया है सरसों का और इसमें जीरे का तड़का देंगे। और ये बहुत जल्दी नाश्ते में फास्ट बन के तैयार होता है। अब ये देखिए जो प्याज हमने काटा था उसको हम फ्राई कर लेंगे। सारी सब्जियों को और प्याज को बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, हल्का सा ही पकाना है इसमें। ये देखिए हल्का सा ही पकाएंगे प्याज को और ये बहुत जल्दी नाश्ते में बन के तैयार होता है। ये देखिए हल्का सा प्याज जब पक गया है तब हम इसमें सारी सब्जियां डाल देंगे। आप सब्जियों में गोभी डाल सकती हैं, मटर डाल सकती हैं, बीन्स है, जो भी आप सब्जियां आपको पसंद हैं इसमें आप डाल के पका सकती हैं। ये देखिए अब इसको भी हल्का सा ही पकाएंगे सब्जियों को, बस पक जाए इसका कच्चापन निकल जाए इतना ही पकाना है। ये देखिए नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल दें जैसा भी आपको पसंद है, और जल्दी पक भी जाएंगी सब्जियां नमक यहाँ पर डालने से इसे। ये देखिए इसको चलाते हुए ढक कर बस दो तीन मिनट तक और पकाना है इसको। ये देखिए ढक दिया है, दो तीन मिनट ही हम इसको पकाएंगे, सब्जियों का कच्चापन निकालेंगे। अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दें या फिर आपके पास फ्रेश अदरक लहसुन है उसको भी आप कूट के या पीस के डाल सकती हैं। ये देखिए इसमें इसको भी डाल देंगे ताकि इसका भी कच्चापन निकल जाए, अच्छे से फ्लेवर आ जाए इसमें। और ये देखिए टमाटर डाल देंगे, टमाटर को भी हम इसी में गला लेंगे सब्जियों के साथ में ही। दो तीन मिनट तक इसको पका लेंगे टमाटर को।
और प्लीज़ आप अगर मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ subscribe करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुँचे। बिल्कुल फ्री है, लाइक करें, कमेंट्स करें और कमेंट्स में बताएँ कि आपको वीडियो कैसी लगी। अब ये देखिए, इसमें हमने पास्ता डाल दिया है। पास्ता डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर देना है ताकि ये इसमें मसालों का जितना भी फ्लेवर है अच्छे से इसमें ऐड हो जाए। अब हम इसमें देखिए सोया सॉस डालेंगे एक चम्मच, इसको भी मिक्स कर लेंगे अच्छे से। और ये देखिए टोमेटो सॉस डाला है, आपको जैसा भी पसंद है फ्लेवर उसी हिसाब से कम ज़्यादा आप कर सकती हैं अपने हिसाब से। और ये देखिए चिली सॉस डाला है इसमें और थोड़ा सा विनीगर डालेंगे। आपके पास अगर पास्ता मसाला है पाउच में आता है उसको भी डाल सकती हैं आप। मुझे नहीं पसंद है तो मैंने नहीं डाला है, मैं घरेलू तरीके से बना रही हूँ, पर बहुत अच्छी लगती है खाने में इस तरह से और बहुत जल्दी बनकर रेडी होती है। और प्लीज़ अगर नए हैं तो subscribe ज़रूर कर लें, हमें भी सपोर्ट करें आप, ताकि अच्छी अच्छी वीडियो आपके लिए बनाते रहें और आप उसका लाभ उठा सकें। तो इसलिए प्लीज़ सपोर्ट ज़रूर करें, लाइक करें, कमेंट्स करें, वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताएं आप। बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें, ऑल पर भी सेट कर दें। ये देखिए अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे और उसको पाँच सात मिनट तक इसको अच्छे से फ्राई करते रहेंगे ताकि सारे मसालों का फ्लेवर पास्ता के अंदर आ जाए। और हरी धनिया डालकर भी इसको मिक्स कर देंगे। आपको गरम मसाला तीखा पसंद है तो आप गरम मसाला भी इसमें डाल सकती हैं ऊपर से बाद में। ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है और ये बच्चे तो बहुत ही पसंद करते हैं, बड़ों को भी पसंद आता है। और इतनी ज़्यादा सब्जियां डालने से बच्चे सब्जियां नहीं खाते हैं तो आप इसमें सब्जियां डाल के अच्छे से उनको खिला सकती हैं। और देखिए पौष्टिक भी है, इसको अच्छे से मिला देंगे। देखिए पास्ता बनकर रेडी हो गया है और देखने में भी कितना अच्छा लग रहा है, तो खाने में तो वह कितना अच्छा टेस्ट आएगा तो आप इमेजिन कर ही सकते हैं। बनाकर ज़रूर ट्राई करें इस रेसिपी को। और धनिए से गार्निश कर देंगे। ये देखिए कि बनकर रेडी हो गया है। और प्लीज़ लाइक कमेंट्स ज़रूर करें और कोई भी प्रॉब्लम है या कुछ भी पूछना है तो आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं हमसे। ये देखिए बनकर रेडी।